Good morning guys, welcome to Vidya 24। So guys, आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं economics class 11 अर्थशास्त्र का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो ये सेट पेपर वन है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन क्या है? आज का पहला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? अर्थशास्त्र यानी कि फादर ऑफ the economics किसको किसको कहा जाता है? एडम स्मिथ को, मार्शल को, जे के मेहता या फिर पिगू। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एडम स्मिथ। क्या हो जाएगा? वन का राइट आंसर हो जाएगा एडम स्मिथ। एडम स्मिथ को बोला जाता है अर्थशास्त्र के पिता। ठीक है, किसको कहा जाता है? एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र के पिता कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या है? क्वेश्चन नंबर टू है, वह व्यक्ति जो आंकड़ों का संग्रह करता है उसे क्या कहते हैं? आंकड़ों का संग्रह करता है उसे क्या कहते हैं? प्रदर्शक, गणनाकार, व्यक्ताकार या फिर ऑपरेटर। ठीक है, तो टू का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू यानी कि गणनाकार। क्या कहते हैं? गणनाकार। वह व्यक्ति जो आंकड़ों का संग्रह करता है, डेटा का स्टोर करता है, उसे गणनाकार कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या, समांतर माध्य का सूत्र क्या है? समांतर माध्य का सूत्र अगर देखा जाए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू यानी कि x plus N जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा, समांतर माध्य का सूत्र। क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है? क्वेश्चन नंबर फोर क्या है? किसी पाई चार्ट के केंद्र पर कुल कोण कितना होता है? पाई चार्ट का केंद्र अगर देखा जाए तो कुल केंद्र का कोण होता है 360 डिग्री का होता है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि वृत्त का जो केंद्र होता है उसका एंगल जो होता है, सभी एंगलों का जो योग होता है 360 डिग्री के बराबर होता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number three. Question number next देख लेते हैं, किसी ग्राफ पेपर में कितने चरण होते हैं? एक चरण, दो चरण, तीन या फिर चार चरण होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू यानी कि एक पेपर का दो चरण होता है। अगर देखा जाए एक सिक्का, सिक्का का भी दो चरण होता है, एक होता है हेड और दूसरा होता है टेल। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। क्या है कि आधार वर्ष का निर्देशांक सदैव होता है। आधार वर्ष का निर्देशांक सदैव क्या होता है? शून्य, वन, वन हंड्रेड या फिर वन थाउजेंड। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। क्या हो जाएगा? वन हंड्रेड। आधार वर्ष का निर्देशांक सदैव वन हंड्रेड होता है, ठीक है, एक सौ होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है? क्वेश्चन नंबर सेवन, सूचकांक के प्रकार है। सूचकांक का प्रकार क्या है? उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, थोक मूल्य सूचकांक, औद्योगिक उत्पादन सूचकांक या फिर इनमें से सभी। सेवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर यानी कि ये सभी। ठीक है, सूचकांक के प्रकार क्या है? उपभोक्ता भी है, थोक मूल्य भी है, औद्योगिक उत्पादन सूचकांक भी है, तीनों का तीनों इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी कि option number D.
क्वेश्चन नंबर एट क्या है, बोल रहा है कि विस्तार गुणांक का सूत्र है। विस्तार गुणांक का सूत्र क्या है? तो एट का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इनमें से कोई नहीं। आप लोग को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि विस्तार सूचकांक का रियल सूत्र क्या है, ठीक है। चलिए, सेशन अच्छे लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर नाइन है कि काल श्रेणी को प्रदर्शित करने वाला ग्राफ क्या कहलाता है। काल श्रेणी, काल यानी कि होता है समय, टाइम, ठीक है ना। तो इसके प्रदर्शित करने के ग्राफ को क्या कहते हैं, आयत चित्र कहते हैं, कालिका कहते हैं, तोरण कहते हैं, या फिर इनमें से सभी कहते हैं। तो नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, ठीक है। क्या, आयत चित्र, कालिक, तोरण और ये सभी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, आंकड़ों का चित्रमय प्रदर्शन कहलाता है। तो आंकड़ों का चित्रमय प्रदर्शन क्या कहलाता है, संकलन, व्यवस्थीकरण, प्रस्तुतिकरण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो टेन का राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। आंकड़ों का चित्रमय जो है इनमें से कोई नहीं कहलाता, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या है, निम्न में से क्या करना है, आंकड़ों का माध्यिका ज्ञात करना है। तो माध्यिका के लिए क्या करना है, सबसे पहले जो डेटा दिया हुआ है उसको पहले असेंडिंग या फिर डिसेंडिंग में कन्वर्ट करना है, और उसके बाद क्या करना है कि जो बीचों बीच वाला जो रहेगा वही इसका क्या होगा, माध्यिका हो जाएगा, ठीक है। तो इसको देखते हैं इलेवन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर यानी कि वन हंड्रेड थर्टी जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। वन हंड्रेड थर्टी जो होगा उसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे पहले क्या करना है, इसको असेंडिंग या डिसेंडिंग में कन्वर्ट करना है, तो ये असेंडिंग ऑर्डर में ही है, ठीक है। तो क्या करना है, इधर से चार को कट करना है, इधर से चार को कट करना है, बचा जो बीच वाला वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number twelve. Question number twelve भी लगभग उसी तरह है। क्या करना है, बहुलक ज्ञात करना है, जो आंकड़ा दिया हुआ है उसका बहुलक ज्ञात करना है। बहुलक मोड जो होता है वो मोड निकालने का सिंपल सा फॉर्मूला क्या है कि रिपीटेड टाइम वाला रिपीटेड नंबर जो ज़्यादा बार रिपीटेड है उस नंबर को क्या करना है, चूज़ करना है। तो इस डेटा में जो रिपीटेड नंबर है उसको चूज़ करना है। सबसे ज़्यादा अधिक बार दिखाई देने वाला जो नंबर है वो फाइव है, तो इसीलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा फाइव। तो बहुलक क्या हो जाएगा, पाँच। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या बोल रहा है, वन थ्री फाइव सेवन और नाइन का गण अंक गणितीय माध्य क्या होगा। तो माध्य का नॉर्मल सा फॉर्मूला है कि जितना डेटा दिया जाए उसको प्लस करना है और जितना नंबर में उसे डिवाइड कर देना, ठीक है ना। तो one plus three plus five plus seven plus nine divide by five, क्योंकि एक दो तीन चार पाँच, पाँच संख्या है। तो कुल मिला के जो आंसर आएगा वो कितना होगा, पच्चीस होगा। यानी कि अगर इसको जोड़ेंगे तो कितना आएगा, पच्चीस, और पच्चीस को अगर हम पाँच से डिवाइड देंगे तो कितना आ जाएगा आंसर, पाँच होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आपका कि निरपेक्ष माप क्या है? निरपेक्ष माप विस्तार है, विस्तार गुणांक है, मध्य विचलन गुणांक है या फिर प्रमाप विचलन गुणांक है। तो निरपेक्ष का राइट आंसर हो जाएगा, निरपेक्ष क्या है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विस्तार का गुणांक। क्या हो जाएगा? विस्तार का गुणांक। निरपेक्ष क्या है? निरपेक्ष माप जो है वो विस्तार का गुणांक है। Question number fifteen, question number fifteen क्या है? प्रमाप विचलन का विचार निम्न में से किसकी देन है? प्रमाप विचलन का विचार जो होता है वो किसकी देन है? कार्ल, कार्ल पियर्सन में, बाउले या फिर अकेनवाल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फिफ्टीन का राइट आंसर हो जाएगा कार्ल पियर्सन। तो कार्ल पियर्सन का विचार है क्या? प्रमाण विचलन। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या बोल रहा है? वेल्थ ऑफ नेशन नेशंस क्या है? वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक जो है का लेखक कौन है? तो ऑप्शन देख लेते हैं, सैमुअल्सन या फिर एडम स्मिथ, मार्शल या फिर रॉबिन्स। तो सिक्सटीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू यानी कि एडम स्मिथ। क्या है? Adam Smith. सेवनटीन क्वेश्चन क्या है? एक श्रेष्ठ प्रश्नावली का गुण क्या होता है? सरलता होता है, प्रश्नों का उचित क्रम होता है, प्रश्नों की सीमित संख्या होता है या फिर इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो एक श्रेष्ठ प्रश्नावली का जो राइट आंसर हो जाएगा वो प्रश्नों का उचित क्रम, यानी कि अगर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर हो जाएगा, प्रश्नों का उचित क्रम इसका सही आंसर होगा। एटीन क्वेश्चन नंबर क्या है? एनएसएस का स्थापना हुई थी। तो एनएसएस का स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ साठ में, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ तीस या फिर उन्नीस सौ पचास में। तो एटीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि उन्नीस सौ पचास में। आप लोग को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है एनएसएस का फुल फॉर्म क्या होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, नाइनटीन नंबर क्या है कि यदि श्रेणी के समांतर माध्य बीस है तब श्रेणी में x का मूल्य क्या है। ठीक है, सबसे पहले तो माध्य, तो माध्य का फॉर्मूला क्या होता है, सबको ऐड करना है, डिवाइड बाय पाँच से, फाइव अगर नंबर है तो फाइव से डिवाइड करना है, है ना, और इक्वल टू यहाँ पे ट्वेंटी लिख देना है। उसके बाद अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या है, ऑप्शन नंबर ट्वेंटी फाइव, यानी कि फोर जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या है कि प्रमाप विचलन गुणांक का सूत्र क्या है। प्रमाप विचलन गुणांक का सूत्र क्या है? तो प्रमाप विचलन गुणांक का सूत्र इनमें से कोई नहीं है, ठीक है ना। तो आप लोग को क्या करना है, इसको याद करना है, रिमेंबर करके, और कमेंट बॉक्स में इसको कमेंट भी करना है ताकि जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन लोग को भी फ़ायदा पहुंच जाए। चलिए क्वेश्चन में ट्वेंटी वन क्या है? क्वेश्चन में ट्वेंटी वन है, कृषि क्रियाएं किस क्षेत्र से संबंधित है? कृषि क्रियाएं किस क्षेत्र से संबंधित है? प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र या फिर इनमें से सभी। तो नॉर्मली हम लोग जानते हैं कि कृषि की क्रिया जो है वो प्राथमिक क्षेत्र के अंदर में आता है, ठीक है। कृषि क्रियाएं हो गए, मत्स्य पालन, मुर्गी पालन, पोल्ट्री फार्म, ये सब चीज़ जितने भी है वो प्राथमिक, प्राथमिक क्षेत्र के अंदर में आते हैं। द्वितीय क्षेत्र जो होता है वो मॉडिफाइड होता है, जो हम लोग प्राथमिक क्षेत्र से जो, जो प्रोडक्ट प्रदान होता है उसको क्या करते हैं, उसको फैक्ट्री में ले जा कर के फिर मॉडिफाई करते हैं, तो वो जो प्रोडक्ट निकलता है वो द्वितीय क्षेत्र में आता है और उसको बेच करके जो हम लोग उस पैसे को बैंक में या फिर बैंक के लेन देन या फिर सेवा क्षेत्र में लगाते हैं या फिर किसी को सेवा प्रदान करते हैं, तो वो जो प्रोडक्ट है, वो जो क्षेत्रक होता है वो क्या होता है, तृतीयक क्षेत्रक में आता है। तृतीयक क्षेत्रक में हम लोगों को सेवा प्रदान करवाता है। द्वितीयक क्षेत्रक में मॉडिफाइड रूप होता है किसका, प्राथमिक क्षेत्र का, और प्राथमिक क्षेत्र जो होता है वो प्रकृति से रिलेटेड होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या है, भारत में Railway की शुरुआत कब हुई? वन एट फिफ्टी थ्री में, one nine fifty three, one eight eight one या फिर उन्नीस सौ इक्यानवे में, अठारह सौ इक्यासी, उन्नीस सौ इक्यानवे में या फिर उन्नीस सौ तिरपन में या फिर अठारह सौ तिरपन में। तो ट्वेंटी टू का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, यानी कि अठारह सौ तिरपन, एटीन हंड्रेड फिफ्टी थ्री ईस्वी में क्या हुआ था, Railway की शुरुआत की गई थी। Question number twenty three, question number twenty three क्या है, तो योजना आयोग की नियुक्ति की गई। योजना आयोग की नियुक्ति कब की गई? 1945, 1947, 1950 या फिर 1951 में। तो 23 का राइट आंसर हो जाएगा 1950 में योजना आयोग की नियुक्ति की गई थी। कब? 1950 में योजना आयोग की नियुक्ति की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन 24, निम्नलिखित में से कौन नीति, नीति आयोग का अध्यक्ष होता है? निम्नलिखित में से कौन नीति आयोग का अध्यक्ष होता है? वित्त मंत्री, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या फिर कृषि मंत्री। किसका अध्यक्ष? नीति आयोग का अध्यक्ष। तो नीति आयोग का अध्यक्ष जो होता है वो प्रधानमंत्री होता है, यानी कि ऑप्शन में टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। Question number twenty five, question number twenty five क्या है? हरित क्रांति के जनक कौन है? हरित क्रांति जो कि श्रमिक यानी कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, इसके जनक कौन है? एस एम स्वामीनाथन, इंदिरा गांधी या फिर मोजा, मोजा जा, क्या है, मोरारजी देसाई, लाल बहादुर शास्त्री।
तो 25 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन यानी कि एम एस स्वामीनाथन। क्या है? हरित क्रांति के जनक कौन है? M S Swaminathan. M S Swaminathan जो है हरित क्रांति के जनक हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, हरित क्रांति में सम्मिलित होता है। तो हरित क्रांति में क्या सम्मिलित होता है? तो ये सभी हाइब्रिड वाला बीज, रासायनिक उर्वरक, यांत्रिकरण, ये सभी जो होगा वो हरित क्रांति में सम्मिलित है। तो फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में ट्वेंटी सेवन, क्या भारत की पहली औद्योगिक नीति कब घोषित हुई? भारत की पहली औद्योगिक नीति कब शुरू हुई या फिर कब घोषित की गई थी? 1947 में, 1948, 1950 या फिर 1956 में। तो 27 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू यानी कि 1948। ठीक है, 1948 में भारत की पहली औद्योगिक नीति की घोषणा की गई थी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 28 क्या है? तो 1956 की औद्योगिक नीति में उद्योगों को कितने वर्गों में बांटा गया था? 1956 की औद्योगिक नीति में उद्योगों को कितने वर्गों में बांटा गया था? तीन, दो, पाँच या फिर चार वर्गों में। तो 28 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन यानी कि तीन वर्गों में बांटा गया था। ठीक है, औद्योगिक नीति के में उद्योगों को तीन भागों में बांटा गया था, तीन वर्गों में बांटा गया था। आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि वो तीन जो है वर्ग जो है, कालखंड जो है वो क्या कौन कौन से थे। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन में ट्वेंटी नाइन क्या है? देश में विशेष आर्थिक क्षेत्र मॉडल किस देश के मॉडल को ध्यान में रखकर अपनाया गया है? क्या है? देश में विशेष आर्थिक क्षेत्र मॉडल किस देश के मॉडल को ध्यान में रखकर अपनाया गया है? कोरिया, जापान, चीन या फिर अमेरिका। तो 29 का राइट आंसर हो जाएगा चीन। ठीक है, चीन के आर्थिक मॉडल जो है उसको, उस मॉडल को ध्यान में रखते हुए हमारे देश का जो आर्थिक क्षेत्र का मॉडल जो है वो अपनाया गया था। चलिए, अपनाया गया था, क्या अपनाया गया है। Next question, question number thirty, Bharat में आर्थिक सुधारों का प्रारंभ किया गया। भारत में आर्थिक सुधारों का प्रारंभ, सुधारों का प्रारंभ शुरुआत कब किया गया था? 1951, 1985 में, 1991 या फिर 2001 में। तो 30 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि 1991 में। 1991 में शुरुआत किया गया था आर्थिक सुधार के लिए, कहाँ पर? भारत में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31, क्वेश्चन नंबर 31 क्या है? मनरेगा जो है कब लागू की गई थी? मनरेगा कब लागू की गई थी? 2 फरवरी 2006 में, 2 फरवरी 2005, 1 मई 2008 में या फिर 1 अप्रैल 2007 में। तो 31 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन यानी कि यानी कि 2 फरवरी 2006 में मनरेगा लागू की गई थी। ठीक है, आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि मनरेगा जो है वो किन के लिए और इससे हम लोगों को क्या फ़ायदा हुई है। अगला question, question number thirty two, question number thirty two क्या है? तो निर्धनता रेखा से नीचे रहने वाले लोगों के अनुपात डैश में अधिक है। कहाँ पर अधिक है? तो चीन में ना होकर के भारत में अधिक है। ठीक है, कहाँ पर अधिक है? निर्धनता रेखा से नीचे जो है वो सबसे अधिक भारत में है। इसके अनुपात जो है सबसे अधिक कहाँ देखा गया है? भारत में। Next question number thirty two, question number thirty two नहीं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री क्या है कि ग्रामीण साख एवं विकास की शीर्ष संस्था है। ग्रामीण साख एवं विकास की शीर्ष संस्था क्या है? रिजर्व बैंक, ग्रामीण बैंक, कृषि विकास एवं पुनर्वृत्ति निगम या फिर नाबार्ड में, नाबार्ड। ठीक है, तो थर्टी थ्री का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, क्या है? नाबार्ड। आपको नाबार्ड का फुल फॉर्म बताना है। ठीक है, नाबार्ड का फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। चलिए next question, question number thirty four, question number thirty four क्या है? तो कौन से संस्था, कौन सा, कौन सा संस्था जो है किसानों को प्रत्यक्ष ऋण नहीं प्रदान करती है? प्रत्यक्ष ऋण नहीं प्रदान करती है। नाबार्ड, व्यापारिक बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक या फिर प्राथमिक कृषि साख समिति। तो थर्टी फोर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, क्या है? व्यापारिक बैंक जो है वो प्रत्यक्ष ऋण प्रदान नहीं करता है। प्रत्यक्ष ऋण जो है वो लोन जो है वो प्रदान नहीं करता है किसानों के लिए। कौन? व्यापारिक बैंक। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? टू हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, क्या है? मानव पूंजी, मानव पूंजी जो है में सम्मिलित है। मानव पूंजी में क्या सम्मिलित है? स्वास्थ्य, शिक्षा, व्यापारिक कौशल या फिर इनमें से सभी। तो मानव पूंजी में जो है वो सब का सब इसमें सम्मिलित है। ठीक है ना, स्वास्थ्य, शिक्षा, व्यापारिक कौशल, ये तीनों के तीनों मानव पूंजी में सम्मिलित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number four. Next question क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव क्या है? S H G, S H G एक है स्वयं सहायता समूह, सामाजिक सहायता समूह, स्वयं उच्चतर समूह या फिर सामाजिक स्वास्थ्य समूह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, यानी कि स्वयं सहायता समूह, सेल्फ हेल्प ग्रुप। ठीक है, एस एच जी का full form self help group. Next question, question number thirty four, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारत में ऊर्जा निर्माण का सबसे बड़ा स्रोत है। भारत में ऊर्जा निर्माण का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? कोयला, तेल, प्राकृतिक गैस या फिर जल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन यानी कि कोयला। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, भारत में इस समय प्रत्याशित आयु है। तो भारत में इस समय प्रत्याशित आयु क्या है? सिक्सटी फाइव ईयर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, वायु प्रदूषण का महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? थर्मल पावर, तटीय क्षेत्र, नदियां या फिर कार्बन डाइऑक्साइड। तो थर्मल पावर जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर वन जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट और आज के लिए लास्ट क्वेश्चन क्या है? प्रति व्यक्ति आय किस देश में अधिक है? तो इसको डिस्कस कर चुके हैं। भारत में प्रतिवर्ती प्रति व्यक्ति आय का अगर देखा जाए, सॉरी प्रति व्यक्ति आय का देखा जाए तो चीन में सबसे अधिक है, लेकिन अगर गरीबी देखा जाए तो भारत में सबसे अधिक है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Thank you.